फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे और आप सभी के अपने चैनल मनी साइकोलॉजी में। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि, कि आप कैसे zerodha ऐप से बाय एंड सेल कर सकते हो फ्रेंड्स। तो ये फ्रेंड्स मेरा zerodha का ऐप है जो कि मैंने लॉगिन कर लिया है फ्रेंड्स। तो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा जिसमें ये स्टॉक्स फ्रेंड्स मैंने ऐड किए हैं और ये मैंने बनाया है। तो मैं आपको बताऊंगी फ्रेंड्स आप ये कैसे कर सकते हो। बट बट फ्रेंड उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप कैसे ये जो फ्रेंड्स आप देख रहे हो जो मैंने इसका लिस्ट के नाम रखे हैं, जैसे इसमें बैंकिंग सेक्टर के सारे स्टॉक्स हैं, तो ये आप कैसे कर सकते हो। सिंपली आपको यहाँ पे जाना है और इसको ऐसे लॉन्ग प्रेस करना है फ्रेंड्स, एंड आपको सिंपली यहाँ पे एडिट करना है। जैसे आपको कुछ और लिखना है एफएमसीजी के बजाय, ठीक है फ्रेंड्स, बट मैं एफएमसीजी ही रहने देती हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, मैं एफएमसीजी ही रहने देती हूँ अपने स्टॉक का, क्योंकि सारे जो एफएमसीजी से रिलेटेड ही स्टॉक्स मैंने इसमें रखे हुए हैं फ्रेंड्स। तो सिंपली आपको सेव पे जाना है और ये सेव हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप ये समझ सकते हैं कि आपको सिंपली यहाँ पे भी ऐसे लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ पे आपको इसका भी मिल जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो अगर आपको अब यहाँ पे ऐड करना हो, अब सपोज़ आपको इस लिस्ट में स्टॉक को ऐड करना है, तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे सर्च में जाना है और यहाँ पे ऐड करना है। मैं ऐड कर देती हूँ सपोज़ आईटीसी को फ्रेंड्स, आईटीसी। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप यहाँ पे आईटीसी देख रहे हो, आईटीसी यहाँ पे मेरा आ गया है। तो सिंपली मुझे यहाँ पे करना है, ये ये फ्रेंड्स आप देख रहे हो ये जो प्लस का निशान है, मुझे सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है और ये ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं फ्रेंड्स, आईटीसी मेरा ऐड हो गया है, आप देख सकते हो फ्रेंड्स। तो ये आपको सिंपली यहाँ पे ऐसे करके स्टॉक्स ऐड कर लेने हैं फ्रेंड्स। तो मैंने आपको बता दिया कि ये सब कैसे होता है। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको अब कोई स्टॉक को डिलीट करना हो अपने इस लिस्ट से, तो आपको सिंपली क्या करना है, लॉन्ग प्रेस करना है उस पर एंड आपको यहाँ पे नीचे जाना है जहाँ पे आपने कर रखा होगा, एंड सिंपली आपको यहाँ पे डिलीट का बटन दबा देना है और यहाँ पे सेव कर देना है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स मैंने आपको सारी चीज़ें ऑलमोस्ट बता दी हैं। अब मैं आपको बताने वाली हूँ फ्रेंड्स कि आप कैसे बाय एंड सेल कर सकते हो फ्रेंड्स। तो जैसे कि मुझे नौकरी को बाय करना है तो सिंपली मैं इसको क्लिक करूँगी। यहाँ पे फ्रेंड्स मेरे को टू ऑप्शंस मिल रहे हैं, buy and sell के फ्रेंड्स, ठीक है। तो शॉर्ट तो मैं नहीं करने वाली, तो मैं बाय करके आपको दिखाती हूँ पहले। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको इस टाइप का कोई पैनल दिख जाएगा। तो यहाँ पे आपको डालनी है क्वांटिटी, आप कितना बाय करना चाहते हो फ्रेंड्स। तो सपोज़ मुझे फाइव क्वांटिटी बाय करनी है और कौन से प्राइस पे आपको बाय करनी है फ्रेंड्स। तो आप सपोज़ जैसे मार्केट लाइव चल रही है तो आपको आपको बाय करना है, तो सिंपली आपको यहाँ पे मार्केट क्लिक क्लिक करना है। जो मार्केट प्राइस चल रहा होगा उस पर आपका ये स्टॉक बाय हो जाएगा। आपको सिंपली ये स्विप कर देना पड़ेगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो अभी मैं ये नहीं कर रही हूँ, तो आपको मार्केट पे ऐसे मार्केट प्राइस पे कर रहे हैं तो आप मार्केट पे ऑर्डर में मार्केट लगाएं एंड आपका ये बाय हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन आप चाहते हो कि मैं एक लिमिट तय करूं कि किस प्राइस पे मेरे को ये स्टॉक लेना है, तो सिंपली आपको यहाँ पे लिमिट पे जाना है फ्रेंड्स। यहाँ पे अभी प्राइस जो चल रहा है पाँच हज़ार एक सौ नब्बे दशमलव सात चल रहा है फ्रेंड्स। तो मैं सिंपल यहाँ पे मुझे सपोज़ फाइव थाउजेंड पे इसको बाय करना है तो मैं फाइव थाउजेंड इसका प्राइस लगा दूंगी फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स ये टू टर्म्स आप देख रहे हो friends, C N C and M I S friends, ठीक है। अब फ्रेंड्स ये सी एन सी क्या होता है, कैश एंड कैरी होता है फ्रेंड्स। इसका मतलब ये है कि अगर आप आज बाय कर रहे हो तो आप और भी दिन तक इस स्टॉक को रखना चाहते हो। कैश एंड कैरी मतलब अगर आपने आज बाय किया तो आप और भी टाइम तक इसको रखना चाहते हो तो आप सी एन सी में जाओ। स्विंग ट्रेडिंग के लिए या फिर आपको पोजिशन ट्रेडिंग लेनी है इन्वेस्टमेंट के लिए, आप सी एन सी में लगा के बाय कर सकते हो फ्रेंड्स। और आप चाहते हो कि मैं इंट्राडे करूं फ्रेंड्स, ओनली वन डे तक मेरा रहे, ठीक है फ्रेंड्स। आज मैंने लिया और आज के आज मेरा ये स्टॉक क्लियर हो जाए, तो आप एम आई एस में जा सकते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको मार्जिन मिलता है, तो अच्छा खासा यहाँ पे आपको एम आई एस में अगर आप करते हो तो आपको अच्छा खासा एक मार्जिन मिल जाता है। जैसे मैं आपको ये करके दिखा देती हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं एम आई एस में नहीं कर रही वाली, मैं सी एन सी में करती हूँ। तो आपको ये पता चल गया फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे लिमिट लगा देनी है। तो आप सिंपली यहाँ पे ऐसे भी बाय कर सकते हो फ्रेंड्स। यहाँ पे बाय ऑर्डर लगा दिया, आप ऐसे भी बाय कर सकते हो फ्रेंड्स, ओके। और नेक्स्ट मेरा आएगा फ्रेंड्स जो इसमें है, तो अब मैं ये लिमिट हो गया। अब मैं बताने वाली हूँ फ्रेंड्स कि एसएल क्या होता है। फ्रेंड्स एसएल होता है स्टॉप लॉस, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप सिंपली यहाँ पे स्टॉप लॉस भी लगा सकते हैं, स्टॉप लॉस लगा सकते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे सेट टारगेट भी लगा सकते हैं कि आपको कितने परसेंट पे पे निकल जाना है। तो आप ये सब करके आप सिंपली यहाँ पे यहाँ पे स्वाइप टू बाय कर देना, ठीक है फ्रेंड्स।
एंड डे ही रहने दीजिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे आप डे ही लगाइएगा। ओके फ्रेंड्स, आप रेगुलर में ही बाय कर सकते हो। ओके, और बाकी फ्रेंड्स मैं चीज़ें दूसरे वीडियो में कवर करूँगी, जिसमें मैं मैं आपको एस एल एम बताऊँगी और मैं आपको सी सी ओ बताऊँगी एंड ए एम ओ बताऊँगी, आफ्टर मार्केट आवर बताऊँगी फ्रेंड्स। तो और डिस्क्लोज क्वांटिटी फ्रेंड्स ये आप ऐसे भी रहने दे सकते हैं, इसमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। ये हमारा जो काम आता है फ्रेंड्स, ये सेलिंग में काम आता है। ये मेजरली हमारा जो हम सेल करते हैं तो हमारा काम आता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आपने देख लिया कि कैसे आपको बाइंग ऑर्डर लगाना है। ओके फ्रेंड्स, तो सिंपली आपको अगर नॉर्मल करना है सीएनसी में जाएं, लिमिट लगाएं। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पर रेगुलर कर दें, यहाँ पे डे कर दें, आप यहाँ पे स्वैप टू बाय कर दें फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स यहाँ पे मेरे को कह रहा है you seem to have a GTT set for Naukri, check your GTT trigger before placing the order. Friends ये आपका नहीं आएगा, अगर आपने जीटीटी इसका लगा रखा होगा इस स्टॉक का, तो ये आपसे पूछेगा कि आपने जीटीटी ऑर्डर लगा रखा है तो क्या आप इसको फिर भी बाय करना चाहते हो। तो मैं कर दूंगी यस, प्रोसीड टू बाय। तो सिंपली यहाँ पे बाय आ जाएगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पे एरर क्यों आ रहा है, क्योंकि फ्रेंड्स आज मार्केट क्लोज है इसीलिए। बट अगर मार्केट ओपन रहता है तो आपका ये बाय हो जाएगा, आपका कोई भी एरर नहीं आने वाला फ्रेंड्स। ओके, तो आपको सिंपली स्वाइप टू बाय कर देना है, आपका ये बाय हो जाएगा और यहाँ पे ऑर्डर्स में आपका यहाँ पे पेंडिंग में शो कर देगा जो भी आप कर रहे हो, यहाँ पे आपका सारे ऑर्डर्स यहाँ पे शो करेगा फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स, ओके, तो ये समझ में आ गया फ्रेंड्स कि आपको कैसे बाय करनी है। अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप कैसे आप सेल कर सकते हो। तो सिंपली आपको स्टॉक पे क्लिक करना है जिसको आपको सेल करना है, आपको सेल पे क्लिक करना है फ्रेंड्स। आपको यहाँ पे क्वांटिटी डालनी है, सपोज मुझे एट क्वांटिटी यहाँ पे सेल करनी है। एंड फ्रेंड्स मैं एक चीज़ बता दूं कि आप जो सेल कर सकते हो, शॉर्ट पोजीशन बना सकते हो, ओनली एम आई एस में बना सकते हो फ्रेंड्स, इंट्राडे में बना सकते हो। ओके फ्रेंड्स, तो अगर आपको मार्केट पे, अगर आपको सपोज कि मार्केट अब अभी कितना प्राइस चल रहा है फ्रेंड्स, 955 पे चल रहा है आपका, जब मतलब अगर रेगुलर मार्केट में आप बाय करोगे तो जितने पे प्राइस चल रहा होगा उतने पे यहाँ पे आप करोगे, आपका यहाँ पे बाय हो जाएगा फ्रेंड्स। ओके, अगर आपको लिमिट लगानी है तो सिंपली आप लिमिट पे क्लिक करोगे। यहाँ पे सपोज मुझे 990 पे प्राइस पे यहाँ पे चाहिए कि सेल हो जाए, तो आपने यहाँ पे लगा दिया, लिमिट लगा दिया और यहाँ पे सिंपली आपको स्वाइप टू सेल करना है फ्रेंड्स। ओके, तो यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पे आपको करना होगा, आप सेल हो जाएगा। मैंने आपको जैसे बताया कि अभी मार्केट क्लोज है इसलिए ये नहीं लग पा रहा है, बट अगर आप मार्केट आवर में लगाते हैं तो आपको ये ऐसे करोगे तो आपका ये सेल हो जाएगा फ्रेंड्स। ओके, तो सिंपली आपको ये करना है।
तो फ्रेंड्स, मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी कि आप कैसे बाय एंड सेल कर सकते हो अपने zerodha ऐप से। ओके फ्रेंड्स, मैंने आपको बता दिया कि आप कैसे स्टॉक को ऐड कर सकते हो इसमें, कैसे आप इसको डिलीट कर सकते हो फ्रेंड्स। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो स्मैश करें like button and thank you so much friends for watching my video.